हेलो दोस्तों महिलाओं को गहने पहनने का सौक बहुत ज़्यादा होता है रोजाना महिला ज़्यादा भारे गहने तो नहीं पहनते हैं पर फिर भी महिला अंगूठी बिच्छिया चेन कानों में कुछ जरूर पहना करते हैं नहीं तो अंगूठी और बिच्छिया जरूर पह लेकिन प्रेग्नेंसी के दौरान महला को कई बार अपनी इस इच्छा को थोड़ा कंट्रोल करना पनता है जैसे कि प्रेग्नेंसी के दौरान अंगोठी न पहनने की सला दे जाती है आप सोच रही होंगी कि आखिर अंगोठी पहनने से क्या होगा क्यों नहीं पहनने चाहिए तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको यही बताने जा रही हूँ कि अगर प्रिगनेंट महला अंगोठी और बिच्छिया पहनती है तो क्या-क्या दिकत हो सकती है उनके लिए और उनके गर्व के लिए और उनके स्वास्त पे असर क्यों बढ़ जाता है दोस्तों प्रिगनेंसी के दोरान बॉडी का वजन बढ़ता है जिसके वज़ा से उंगलियों के साइज में भी थोड़ा बदलाव आ जाता है ऐसे में उंगलियां मोटे होने के कारण जिस उंगली में महलाने पहले से ही अंगोठी पहन रखी है वो अंगोठी उनको छोटी पढ़ जाती है यानि दवाब ज्यादा पढ़ने लगता उस अंगोठी की बज़र से और मांस्पेशियों पे ज्यादा दवाब पढ़ जाता है और बलड़ फ्लो सही से नहीं हो पाता है ऐसे में ब्लड फ्लो अच्छी से न होने के कारण रिगनेंट महला को दिक्कत होने लगती है साथ साथ उन्हें और भी कई सारे परिसानिया होने लगती है और इसका सीधा असर उनके गर्भ पे भी पड़ता है उसके बाद दर्द होने लगता है दोस्तों अंगूठी के कारण दवा बढ़ जाता है जिसे नसों पर भी दवाब होने लगता है और उंगली में हमेशा दर्द की समस्या रहने लगती है धीरे धीरे हाथेली और फिर बाह तक पहुँच जाती है और सरीर के दूसरे हिसे भी परभावित होने लगते है जो आपको और भी परिशाने खड़ा कर सकते है तो आपको इस बात का जरूर पता होने चाहिए अंगूठी पहनने के कारण जिस नंगली पर दवा परता है उस हिसे के आसपास सूजन की समस्या हो जाती है और सूजन की समस्या दिक होने पर महिला को दर्द भी होने लगता है प्रिग्नेंसी के दौरान अंगूठी पहनने के कारण नसों पर भी दवा पर जाता है और किसी एक नस पर भी अगर दवा परा तो आप समझे कि सरीर के दूसरे हिसे में भी इसका प्रवाब होगा ऐसे में प्रिग्नेंट महिला को कोई दिक्कत और न हो जाए इसके लिए प्रिग्नेंसी के दौरान अंगूठी नहीं पहनने की सला दे जाती है कई बार दोस्तों आपको भी पता है क्योंकि सरीर में इतने सारे हार्मोनल बदलाप होती जिन से उनका इसकीं काफी sensitive हो जाता है एसे में सभी महिलाओं को तो नहीं कह सकती हूं पर कई महिलाओं को यह समस्या हो जाती है कि चाहे कोई भी धातो की अंगूठी पहनती है उन से उनको allergy हो जाती है और परिशाने बढ़ने लगती है कई बार तो कई महिलाओं को पता भी नहीं चलता कि आखिर ये दिकत क्यों हुई है क्योंकि pregnancy के पहले ये दिकत नहीं होती है जैसी pregnancy हुई, hormonal changes हुए और बाद में ये दिकत आने लगती है आपको समझ भी नहीं आएगा कि सरीर में ये बदलाव क्यों हुआ, दर्द क्यों रहने लगा सरीर के दूसरे हिसे में दर्द क्यों हुआ है, हो सकता है दोस्तों, ये भी एक कारण तो दोस्तों, ये कुछ कारण है जिनकी वज़ा से pregnancy के दौरान अंगूठी और बिच्छिया नहीं पहनने के सलादी जाती है यदि pregnant महिला अंगूठी नहीं पहनती है, तो कई साधे समस्यां से वो बच जाती है तो आसा करती हूँ, आप मेरी बातों को समझ गई होगी, और अगर आपको इस समस्यां से जूज रही है आपको भी ऐसा लगता है, कि आपकी हथेली सुन हो जाती है, दर्द ज़्यादा होने लगता है, उनका आना जाना बंद हो जाता है नसों में खिचाबट आने लगती है, तो आपको इस बात को जरूर समझना चाहिए, और गोठी आपके दिए पहना सही होगा या नहीं आसा करती हूँ, यह जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी, आप प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, सेर करें, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, आपका बहुत बहुत धनेवाद, थेंक्यों वेरे मच्च